नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है इससे मुझे बहुत ज्यादा खुशी मिलेगी तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरह आपने बहुत सारी वीडियो से किया होगी जिसमें आपको अक्रोट के गुण बताएगा है लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में अक्रोट के फैदे बताऊँगा और खाने की विधी बताऊँगा तो आज जान लेते हैं इस वीडियो में क्या खास है अगर आप ताकत बढ़ाना चाहते हैं अपनी और दिमाग को तेज बनाना चाहते हैं और जोडो को दर्द को ठीक करना चाहते हैं तो आप अक्रोट का सेवन करें यह आपको ज़्यादा से ज़्यादा फैदे पहुचा सकता है अगर आप अक्रोट खा रहें उसके बाद भी आपको फैदा नहीं हो रहा है आपको कहीं नखिन कैई अक्रोट खाने के तरीके में प्रॉबलम हो रही है अगर आप हेल्ट टिप्स में जो मैं आपको ये नुक्सके बतारा हूँ आप इसका इस्तिमाल करेंगे आपको इस सरीर से फुर्टी और ताकट भी मिलेगी और दर्द का नास होकर आपका सरेट चमकदार दिखेगा आईए इससे पहले जान लेते हैं कि अक्रोट के फैदे क्या क्या है नमबर एक अक्रोट खाने से हमें वजन घटाने में सहयता मिलती है अगर आप भी वजन घटाना चाहते हैं तो अक्रोट का सेवन के लिए बहुत फैदे मन्द है दूसरा अक्रोट खाने से हम अपने आपको रिलेक्स मैसूस कराते हैं और नीन भी कजब की आती है अक्रोट खाने से हमारा दिल एक्टिव रहता है इससे भरपूर मात्रा में एंटि आक्साइड होते हैं जो दिल को एक्टिव बनाए रहते हैं नमबर चार अक्रोट खाने से हम मदमय के खत्रे से बचाव कर सकते हैं तो फिर खाना जरूरी है ना नमबर 5 अक्रोट खाने से हमारा दिमाग तेज हो जाता है इसलिए लोग अक्रोट को brain food भी कहते हैं क्योंकि अक्रोट में vitamin E होता है नमबर 6 अक्रोट का सेवन करने से हम पेट के cancer से भी बच सकते हैं अगर आज से ही अक्रोट का सेवन सुरू करते हैं तो हो सकता है आप cancer से बच सकें नमबर 7 अक्रोट खाने से हमारी life बढ़ती है और हमारे जीवन में ओर्जा रहती है नमबर 8 करवती मेलाओं के लिए अक्रोट खाना बहुत फैदेमंद है क्योंकि इससे बच्चे को allergy नहीं होती है और पोसक तवत्त भी मिल जाते हैं नमबर 9 अक्रोट खाने से चिंता यानि तनाव भी कम हो जाता है और सरीर का लेट पेसर भी नियंतित रहता है नमबर 10 अक्रोट खाने से मेलाओं के इस्तन सुडॉल और स्वस्थ रहते हैं नमबर 11 नियमित रूप से अक्रोट खाने से हमारी हड़ियां मजबूत और स्वस्थ रहते हैं 12 अक्रोट के नियमित सेवन से इस पर्स काउंट बढ़ता है इसलिए इसका खाना जरूरी है 13 नियमित रूप से अक्रोट खाने से बाल और इसके दोनों ही हेल्दी रहते हैं भाईयों ये सब्तोते फैदे अक्रोट को खाने के अब हम जान लेते हैं इसकी विद्धी इसको कैसे खाना है आप 15 ग्राम अक्रोट लेकर एक गलास दूद में डाल कर उबालना सुरू करिए उबालने के बाद पिसी हुई मिसरी मिला लीजिए ध्यान रहे कि चीनु जो आज पिछे से उबालने दीजिए अभी इस मिसरन को सुहाता और सुहाता गर्म गर्म पीए ये सक्ति वर्धक है दूसरा नुक्ता भी जान लीजिए आठ अक्रोट की ग्रियां चार बदाम की ग्रियां दस मुनक्का बीज निकाल कर ये तीनों एक साथ खा कर उपर से गर्म गर् दूप के लिए अत्यान सक्ति भार देगा तो भाईयों आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जो बता हैं वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें इससे मुझे बहुत ज्यादा खुशी मिलेगी तो अब मैं चलता हूं ओके बाए बाए बाए